हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में हम chapter number eight issue of shares के Illustration no. 7 को सॉल्व करने वाले हैं। तो इसका एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड चैनल लिंक अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना नहीं भूलना। बेल आइकन बटन को जरूर प्रेस कीजिएगा डियर स्टूडेंट्स, क्योंकि अगर आप बेल आइकन बटन प्रेस करेंगे तो ही आपको नए वीडियो के नोटिफिकेशंस तुरंत मिलते रहेंगे। तो यहाँ पर Illustration no. 17 में शो जर्नल एंट्रीज, आपको जर्नल एंट्रीज शो करना है इन द फॉलोइंग केसेस। आपको है ना डिफरेंट केसेस दिए हुए हैं, दो केसेस दिए हुए, उसमें आपको जर्नल एंट्रीज प्रिपेयर करने बोला गया है। तो यहाँ पर पहला केस है कि प्रशांत ट्रेडिंग कंपनी लिमिटेड का केस दिया हुआ है, जिसमें कि फोरफिटेड 100 इक्विटी शेयर्स, उन्होंने फोरफिट कर दिए, मतलब मेंबरशिप कर दी 100 इक्विटी शेयर्स की ऑफ रुपीज 100, जिसकी जो वैल्यू थी वो रुपीज 100 थी। तो है ना यहाँ पर 100 इक्विटी शेयर्स को फोरफिट किया, तो 100 मल्टीप्लाई बाय 100 करने पर है ना मतलब इक्विटी शेयर कैपिटल को आपको है ना डेबिट करना होगा 10,000 को, जो कि ऑलरेडी है ना पहले हम है ना उसको क्रेडिट कर चुके होते हैं शेयर कैपिटल में। तो फोरफिट के टाइम पे है ना इक्विटी शेयर कैपिटल को डेबिट करना होगा ये अमाउंट। एंड ये क्यों फोरफिट हुए, तो ड्यू टू नॉन पेमेंट, यहाँ पर पेमेंट नहीं हुआ फाइनल कॉल का, थर्टी रुपीज का पेमेंट नहीं हुआ फाइनल कॉल का। तो जब थर्टी रुपीज का पेमेंट नहीं हुआ है फाइनल कॉल का तो ये मेंबरशिप कैंसिल हो रही है। तो जो जितना सेवेंटी रुपीज रिसीव हो चुका है, मतलब यहाँ पे सौ रुपए का शेयर था, तीस रुपए रिसीव नहीं हुआ, मतलब सेवेंटी रुपीज रिसीव हो चुका है, वो शेयर फोरफीचर अकाउंट में हमको क्रेडिट करना होगा, ट्रांसफर करना होगा। उसके बाद में देखिए यहाँ पे बोला है and the same were reissued, और बाकी जो सेम शेयर्स है वो री इश्यू हुए fifty rupees per share fully paid के हिसाब से। तो फुल्ली पेड फिफ्टी रुपीज के हिसाब से वो री इश्यूड हुए, तो इसका मतलब सौ शेयर मल्टीप्लाई बाय फिफ्टी करेंगे तो फाइव थाउजेंड है ना बैंक में पैसा आएगा। और बाकी का जो है ना वो शेयर की एक्चुअल वैल्यू कितनी है वो हमको देखना है कि एक्चुअल वैल्यू हंड्रेड रुपीज है, तो हंड्रेड रुपीज का शेयर है ना फुल्ली पेड करके फिफ्टी में दे रहे हैं, तो पचास रुपए में दे रहे हैं, लेकिन ये शेयर पहले भी इशू हुआ हुआ था, तो उसका जो भी इशू हुआ था और फोरफिट होने पर जो पैसा फोरफीचर अकाउंट में गया था वो अकाउंट के साथ आपको एडजस्ट करना होगा। बाकी का जो यहाँ पे पचास रुपए में दिया तो पचास रुपए का एक तरीके से लॉस है, तो वो हमको है ना डेबिट में शेयर फोरफीचर अकाउंट डेबिट में करके हमको है ना लिखना होगा। तो उस हिसाब से हमको एंट्री बनानी होगी। और फिर जो एक्सेस मनी होता है जो शेयर फोरफीचर अकाउंट का, वो हमको है ना कैपिटल रिजर्व अकाउंट में ट्रांसफर करना होता है। तो ये था पहला case, case number A. Case number दो में क्या बोला है, बी में बोला है कि स्वानंद ट्रेडिंग कंपनी लिमिटेड है, उन्होंने फोरफिट किए वन थाउजेंड इक्विटी शेयर्स फोरफिट किए ऑफ रुपीज टेन ईच, दस रुपए की शेयर दस रुपए की जो वैल्यू है उस वो वन थाउज़ेंड शेयर्स उन्होंने फोरफिट किए तो वन थाउज़ेंड मल्टीप्लाई बाय आप यहाँ पर है ना आगे कुछ बोला है कि ईच ईच का वैल्यू क्या था? ऑन एप्लीकेशन कितना मांगा कंपनी ने? टू रुपीज़ मांगा अलॉटमेंट के टाइम पे फोर रुपीज़ मांगा, वो ये पेड हो गया। And the first call money two rupees were remained unpaid first call का जो पैसा था दो रुपया, वो है ना क्या रह गया? वो अन अनपेड वो रह गया। ये अनपेड रह गया। एंड the company री इशूड और कंपनी ने री इशू किया forfeited shares at the rate of five rupees पाँच रुपए में जो री इशू कर दिया फोरफिटेड शेयर्स को, जिसकी जो वैल्यू थी paid up value paid up value यहाँ पे ना रुपीज़ एट रखी है, उसकी paid up value rupees eight रखनी है, रखी है। तो पेड अप वैल्यू के हिसाब से ही हमें ना इक्विटी शेयर कैपिटल को है ना डेबिट करेंगे। तो इक्विटी शेयर कैपिटल को one thousand one thousand equity share वाला जो है, जिसकी पेड अप वैल्यू क्योंकि यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो भी पेड अप वैल्यू कैसे हमको पता चलती है कि आठ रुपए ये एप्लीकेशन के समय पर कंपनी ने दो मांगा, दो रुपया मांगा अलॉटमेंट के समय पे चार रुपया मांगा एंड फ़र्स्ट कॉल मनी का कंपनी ने दो रुपया मांगा। तो ये पेड अप का कैपिटल की बात हो रही है कि टोटल एट रुपीज़ होता है। तो हमको है ना शेयर कैपिटल भी पेड अप के हिसाब से दिखाना होगा। और है ना हम जो पैसा रिसीव हो चुका है वो शेयर फोरफीचर में दिखा देंगे और जो अनरिसीव्ड है नॉन पेमेंट है वाला है दो रुपया, वो हम है ना उसको क्रेडिट में हम है ना इक्विटी शेयर फ़र्स्ट कॉल का करके हम दिखाने वाले हैं जर्नल एंट्री बनाएँगे। साथ में री इशू की एंट्री हमको दिखानी होगी तो री इशू पाँच रुपए में हुआ है तो one thousand share five rupees में री इशू हुआ तो बैंक में फाइव थाउज़ेंड रुपीज़ आएगा। एंड बाकी का जो आठ रुपया पेड अप है पेड अप आठ रुपया है तो जो थ्री रुपीज़ जो थ्री रुपीज़ का एक तरीके से डिस्काउंट ही हो गया ना तो वो थ्री रुपीज़ का डिस्काउंट है, वो शेयर फोरफीचर अकाउंट डेबिट करके हमको थ्री थाउज़ेंड दिखाना होगा तो उसके अकॉर्डिंगली एंट्री बनेगी। और बाद में जो एक्सेस शेयर फोरफीचर का पैसा होगा, वो कैपिटल रिज़र्व में ट्रांसफ़र होगा। तो इसकी कैलकुलेशन किस तरीके से करनी है, आपको कैसे फाइंड आउट करना है तो पूरा मैं आप लोगों को डिटेल में बताने वाली हूँ। तो आपको लास्ट तक बने रहना है कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझना है डिफ़िकल्ट नहीं है, लेकिन प्रैक्टिस तो करनी पड़ेगी। फॉर्मेट मैंने रेडी रखा है तो चलिए हम सबको सॉल्व करना स्टार्ट कर तो सबसे पहले जो प्रशांत ट्रेडिंग कंपनी लिमिटेड का है, उसका हम सॉल्व करने वाले हैं। तो यहाँ पर हम हेडिंग में लिख लेंगे ए एंड बी पार्ट है इसका इलस्ट्रेशन का। तो ए पार्ट में प्रशांत ट्रेडिंग, प्रशांत, ये जस्ट हेडिंग आपको समझने के लिए कि प्रशांत ट्रेडिंग कंपनी की से रिलेटेड जो जर्नल एंट्रीज है, ट्रेडिंग कंपनी लिमिटेड की जर्नल एंट्रीज हम यहाँ पर लिखेंगे। तो पहली जो फ़र्स्ट जर्नल एंट्री होगी वो फोर फीचर को लेकर होगी। तो फोर फीचर के लिए आप लोगों को पता होना चाहिए कि कितना रिसीव्ड हुआ है और कितना नॉन पेमेंट वाला मतलब अमाउंट है। तो उसके लिए जस्ट वर्किंग नोट मैं आपको दिखा देती हूँ। तो वर्किंग नोट में हम प्रशांत ट्रेडिंग कंपनी का, प्रशांत ट्रेडिंग कंपनी Prashant trading company limited, यहाँ पर one thousand one hundred equity shares forfeiture forfeited forfeited कितने शेयर्स फोरफिटेड हुए, number of forfeited shares, number of forfeited shares है वो हंड्रेड है, hundred shares, hundred equity shares. तो इसकी जो आ, मतलब इसका जो अमाउंट है हंड्रेड इक्विटी शेयर्स कितनी की वैल्यू वाला है, तो hundred equity shares, hundred equity shares of hundred rupees each, hundred rupees each वाला शेयर है। तो जो अमाउंट होगा वो टेन थाउजेंड, मतलब वैल्यू जो है शेयर्स की वो आएगी टेन थाउजेंड। तो ये जो टेन थाउजेंड है ये इक्विटी शेयर कैपिटल डेबिट करके करेंगे हम इसको, equity share capital debit forfeit की एंट्री के लिए इक्विटी शेयर कैपिटल अकाउंट हमको डेबिट में लिखना होगा। एंड फिर ये जो हंड्रेड रुपीज में से कितना है ना कंपनी ने कॉल्ड अप किया और कितना रिसीव हो गया कंपनी को, तो यहाँ पर हंड्रेड रुपीज में से बोला है क्वेश्चन के अंदर बोला कि non payment of final call, तो नॉन पेमेंट का जो अमाउंट है, non payment, non payment of final call है वो थर्टी रुपीज है, थर्टी रुपीज है। तो मतलब जो पेड कर दिया है प्रशांत ट्रेडिंग को बंदे ने, शेयर होल्डर ने, वो है ना सेवेंटी रुपीज पेड हुआ। तो ये जो पेड अमाउंट होता है हंड्रेड मल्टीप्लाई बाय सेवेंटी करेंगे तो यहाँ पर जो सेवन थाउजेंड है वो फोर फीचर, ये पेड अमाउंट होता है वो फोर फीचर में जाता है। ये वर्किंग नोट में थोड़ा सा आपको अलग बता रही हूँ स्ट्रक्चर, ताकि आपको कॉन्सेप्ट अलग अलग ढंग से बताऊं, आपको जो इजी लगे वो वे आप कर सकते हो। तो इसमें मैं अलग बता रही हूँ कि हंड्रेड में से seventy paid and thirty non payment वाला हुआ, तो सेवेंटी मल्टीप्लाई बाय जब आप हंड्रेड शेयर्स करोगे, हंड्रेड शेयर्स करोगे तो सेवन थाउजेंड फोर फीचर अकाउंट में जाएगा, शेयर फोर फीचर अकाउंट में। एंड ये जो नॉन पेमेंट है ये किसका नॉन पेमेंट है, तो हंड्रेड शेयर्स पे नॉन पेमेंट मतलब थ्री थाउजेंड है ना हमको ये जाना चाहिए। फाइनल कॉल का रिसीव नहीं हुआ है तो शेयर फाइनल कॉल अकाउंट में जाएगा ये शेयर फाइनल कॉल अकाउंट। तो यहाँ पर फाइनल कॉल अकाउंट आना चाहिए, फाइनल कॉल में ये जाएगा। तो ये क्रेडिट में हमको, ये क्रेडिट में हम लिखेंगे, ये जो अमाउंट्स लिखेंगे हम क्रेडिट में लिखेंगे, तो इसी के बेस पे हमारी जर्नल एंट्री तैयार होगी। तो उसमें लिखेंगे इक्विटी शेयर कैपिटल अकाउंट को डेबिट करेंगे, क्योंकि है ना मेंबरशिप कैंसिल कर रहे तो, क्योंकि पहले हम शेयर कैपिटल में क्रेडिट कर चुके हैं तो उसका इफेक्ट हमको हटाना होगा वहां से, क्योंकि ये फोरफिट हो गए, मेंबरशिप कैंसिल हो गई। तो यहाँ लिखेंगे equity share capital account, equity share capital account debit to share forfeiture account, equity share for, ये शेयर फोर फीचर अकाउंट में जाएगा जो रिसीव हो चुका है, forfeiture तो एप्लीकेशन का मनी, अलॉटमेंट का मनी, कॉल मनी रिसीव हो चुका है, तो शेयर फोरफीचर अकाउंट में कितने अमाउंट के हिसाब से आएगा वो मैं आपको कैलकुलेशन में दिखा चुकी हूँ। फिर भी यहाँ पर हम लिख लेते हैं रुपीज सेवेंटी रिसीव हो चुका है, तो सेवेंटी मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड करेंगे तो यहाँ पर सेवन थाउजेंड रुपीज। ये आपको शॉर्ट में कि आपको वर्किंग नोट नहीं पूछा है तो करने की जरूरत नहीं है, वो जस्ट मैं समझाने के लिए आपको करती हूँ। हंड्रेड शेयर्स है, मल्टीप्लाई बाय रुपीज हंड्रेड किया, क्योंकि इसकी जो कॉल्ड अप वैल्यू है वो हंड्रेड रुपीज है। कैसे पता चला कॉल्ड अप हंड्रेड है, क्योंकि मतलब बोला है कि फाइनल कॉल का थर्टी रुपीज रिसीव नहीं हुआ, उसका मतलब सत्तर रुपया रिसीव हुआ था। तो यहाँ पर टेन थाउजेंड शेयर कैपिटल को डेबिट कर दिया। एंड टू इक्विटी शेयर, यहाँ पर फाइनल कॉल का रिसीव नहीं हुआ, तो equity share final call account, तो equity share final call account है वो थर्टी रुपीज रिसीव नहीं हुआ, तो हंड्रेड मल्टीप्लाई बाय थर्टी करेंगे तो थ्री थाउजेंड। तो ये जो करस्पॉन्डिंग एंट्रीज होती है डेबिट एंड क्रेडिट की वो टैली हो गई। और नरेशन में यहाँ पर हम लिख देंगे कि being forfeiture, forfeiture of hundred equity shares due to, due to non payment, due to non payment of final call of rupees thirty per share. तो इतना ही आपको फोरफिटेड में इतना ही ध्यान रखना है कि जो आप रिसीव कर चुके हो उसको शेयर फोरफीचर में दिखा दो उस अमाउंट को, क्योंकि ये पैसा बंदे को रिटर्न नहीं करता है, कोई भी कंपनी रिटर्न नहीं करती है, रिफंड नहीं करती है। और जो है ना नॉन पेमेंट वाला अमाउंट है उसको आप है ना, अगर फाइनल कॉल का नॉन पेमेंट है तो फाइनल कॉल, फर्स्ट कॉल का नॉन पेमेंट है तो फर्स्ट कॉल करके आपको दिखाना होता है। और अगर आपको कोई भी कॉल करके नहीं बोला है तो आप कॉल इन एरियर करके भी यहाँ पर इसको प्रेजेंट कर सकते हो। अभी नेक्स्ट जो सेकंड एंट्री आएगी वो आएगी री इश्यू को लेकर। यहाँ पे बोला है कि री इश्यू किया, तो री इश्यू किया तो बैंक अकाउंट में पैसा आएगा कंपनी के बैंक अकाउंट में, तो बैंक अकाउंट को करेंगे डेबिट। और कितने में री इश्यू किया है तो क्वेश्चन में हमें बोला है कि फिफ्टी, अ, रुपीज में री इश्यू किया, री इश्यू किया फिफ्टी, अ, रुपीज पर शेयर की वैल्यू के हिसाब से फुल्ली पेड वाला। तो यहाँ पर हम लिखेंगे बैंक अकाउंट, जिसमें हम लिखेंगे कि, अ, हंड्रेड शेयर्स को री इश्यू किया तो मल्टीप्लाई बाय रुपीज है ना फिफ्टी करेंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ पर फाइव थाउजेंड आ जाएगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे फाइव थाउजेंड। अभी जो, रिसीव यहाँ पर इसकी जो वैल्यू है एक्चुअल वैल्यू ये एक लाइन लीव कर देते हैं, ये शेयर फोरफीचर के लिए होती है, क्योंकि है ना शेयर फोरफीचर के अगेंस्ट हमें एडजस्ट करना पड़ता है री इशू के समय पर। तो share forfeiture share forfeiture account को डेबिट करेंगे हम। इसका कारण ये है डेबिट करने का कि ये जो हंड्रेड शेयर्स है, उसकी जो वैल्यू है, वो सौ रुपए की वैल्यू वाला शेयर है, लेकिन वो पचास रुपए में ही दे रहा है तो ये जो पचास रुपया है, ये एडजस्ट होगा शेयर फोरफीचर अकाउंट में डेबिट करना होगा हमको तो ये फाइव थाउज़ेंड यहाँ पर आया। And to equity share capital account कर कर हम लिखेंगे ten thousand equity share capital account equity क्योंकि ऑलरेडी मतलब यहाँ पर है ना इक्विटी शेयर कैपिटल अकाउंट यहाँ पर हम लिख देंगे ten thousand equity share capital. तो ये जो कॉल्ड अप मनी होता है, वो हमको कंपनी का जो कॉल्ड अप मनी है वो लेना होता है। तो शेयर की एक्चुअल वैल्यू हंड्रेड रुपीज है, लेकिन दिया पचास रुपए में तो ये जो फोर फीचर में ऑलरेडी क्रेडिट हुआ हुआ है तो उसी के अगेंस्ट एडजस्ट होता है। यहाँ पर नरेशन में हम लिखेंगे being reissue of reissue of hundred forfeited hundred forfeited shares at the rate of rupees fifty per share fully paid. तो ये फुल्ली पेड है। बाद में कंपनी इंस्टॉलमेंट में नहीं पैसा मांगती है जब री इशू करती है तो। तो कोई इंस्टॉलमेंट में पैसा नहीं मांगा जाता है। अभी नेक्स्ट जो थर्ड एंट्री आएगी, जब भी री इशू होता है, आपको याद रखना है, जब भी री इशू होता है तो फोर फीचर अकाउंट को है ना क्लोज किया जाता है। तो इसका पहले भी मैं आप लोगों को दिखा चुकी हूँ कि यहाँ पे देखो फोर फीचर में क्रेडिट में अमाउंट, ये क्रेडिट का है तो क्रेडिट में सेवन थाउज़ेंड दिखाई दे रहा है एंड है ना डेबिट के यहाँ पे फाइव थाउज़ेंड दिखाई दे रहा है। तो ये seven thousand minus five thousand आप जब करोगे तो टू थाउज़ेंड का जो डिफरेंस आ रहा है वो कैपिटल रिजर्व अकाउंट में चला जाएगा। तो वो कैपिटल रिजर्व में जाता है, क्योंकि ये जो क्रेडिट एंड डेबिट का जो डिफरेंस है वो कैपिटल में चला जाता है। और मैं पहले भी आपको दिखाई हूँ, अभी भी आपको चाहिए तो यहाँ पे जस्ट एक इन शॉर्ट में मैं आपको दिखा देती हूँ कि किस तरीके से वो कैपिटल में जाता है। तो मैं जस्ट पूरा लेजर आपको प्रॉपरली नहीं बना रही हूँ, लेकिन मैं आपको दिखा देती हूँ कि ये शेयर फोर फीचर अकाउंट हुआ, शेयर फोर फीचर अकाउंट आपका लेजर अकाउंट होगा। अभी यहाँ पर जो पहला शेयर फोर फीचर से रिलेटेड एंट्री है, पहली एंट्री, वहाँ पर आप लिखेंगे कि इक्विटी शेयर कैपिटल और क्रेडिट साइड में आप बाय इक्विटी शेयर कैपिटल करके आप लिखेंगे बाय इक्विटी, क्योंकि आप है ना शेयर फोर फीचर में टू शेयर फोर फीचर नहीं लिख सकते, आप by equity share capital and share forfeiture का अमाउंट कितना है सेवन थाउजेंड, तो आपको सेवन थाउजेंड लिखना होगा। तो यहाँ पर जो अमाउंट आएगा वो बाय यहाँ पर आप लिखेंगे equity share capital, equity share capital करके आएगा। तो यहाँ पर सेवन थाउज़ेंड आ गया। उसके बाद में आप देखो शेयर फोर फीचर को लेकर नेक्स्ट कहाँ पर है तो नेक्स्ट यहाँ पर ये प्रशांत ट्रेडिंग कंपनी लिमिटेड का नेक्स्ट आप देखोगे कि शेयर फोर फीचर का सेकेंड एंट्री में डेबिट में दिया हुआ है फाइव थाउज़ेंड तो इसको आपको टू इक्विटी शेयर कैपिटल करके लिखना होगा। शेयर फोर फीचर अकाउंट में जब आप लिखेंगे, पोस्टिंग करेंगे तो टू इक्विटी शेयर कैपिटल, लेकिन अमाउंट क्या लेंगे, फाइव थाउज़ेंड लेंगे, तो अमाउंट आपको फाइव थाउज़ेंड लेना होगा। तो आप to equity share capital debit side में इसके to equity share, to equity share capital short में लिख के दिखा रही हूँ आपको, फाइव थाउज़ेंड लिखेंगे। फिर यहाँ पर जब आप इसको क्लोज करते हो तो यहाँ पर आप देखोगे कि भाई क्रेडिट साइड का मोर आता है, क्रेडिट बैलेंस है, तो क्रेडिट बैलेंस मतलब यहाँ पे कैपिटल रिजर्व में है ना, ये सेवन थाउज़ेंड, इधर भी सेवन थाउज़ेंड, और ये जो दो हजार का डिफरेंस होता है ये कैपिटल रिजर्व में चला जाता है, ये कैपिटल रिजर्व में चला जाएगा, ये बेनिफिट ही हो गया कंपनी को एक तरीके से, तो ये कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर होता है। तो इस तरीके से आपको देखना होता है। तो इसकी जर्नल एंट्री क्या बनेगी, share forfeiture account debit to capital reserve account. तो यहाँ पर हम वही लिखेंगे कि जैसे जैसे प्रैक्टिस करोगे तो आप लोगों को ये आ ही जाने वाला है। शेयर फोरफीचर अकाउंट डेबिट, क्योंकि हम ट्रांसफर कर रहे हैं उसको कैपिटल रिजर्व में, तो share forfeiture account debit two thousand. ये तो मैंने जस्ट लेजर तो आपको जस्ट वर्किंग नोट के हिसाब से दिखाया, बाकी आपको कोई एग्जाम में पूछेगा तो ही बनाना, नहीं तो बनाना नहीं है। तो यहाँ पर अभी यहाँ से भी आप डायरेक्टली भी कर सकते हैं कि आप देखेंगे कि यहाँ पर है ना डेबिट में फाइव थाउजेंड ही है फोर फीचर अकाउंट में, एंड क्रेडिट में है ना सेवन थाउजेंड है, तो डेबिट में दो हजार लेकर और उसको हमको ये जो डिफरेंस लेकर हम उसको कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर कर देंगे। तो to capital reserve account, to capital reserve account two thousand. Narration में हम लिखेंगे बीइंग बैलेंस, जो बैलेंस बच जाता है, balancing figure, balance on share forfeiture account, balance of share forfeiture account transferred, transferred to capital, transfer to capital reserve account. तो इस तरीके से आपकी जर्नल एंट्री होगी। नाउ नेक्स्ट हम मूव करेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर अभी सेकंड जो कंडीशन दी हुई है क्वेश्चन में, तो ये हमारी first condition Prashant trading company limited की जर्नल एंट्रीज हो गई। सेकंड जो जर्नल एंट्री हमको बनानी है वो है स्वानंद, स्वानंद ट्रेडिंग कंपनी की, स्वानंद ट्रेडिंग। तो इस तरीके से भी आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि दो कंपनीज की जर्नल एंट्रीज आपको फोरफिटेड की पूछ ली, तो इस तरीके से भी क्वेश्चन आ सकता है। तो स्वानंद ट्रेडिंग कंपनी लिमिटेड में अब जो आपकी पहली जर्नल एंट्री होगी वो फोर फीचर को लेकर होगी। तो फोर फीचर की जो जर्नल एंट्री, क्योंकि इसमें भी फोर फीट हुए हैं ना, जो शेयर्स फोर फीट हुए हैं वन थाउजेंड इक्विटी शेयर्स, तो यहाँ पर हम लिखेंगे equity share, equity share, equity share capital को डेबिट करना होगा। फोर फीट के टाइम पे डेबिट करते हैं हम, तो इक्विटी शेयर कैपिटल अकाउंट। इसका कारण क्या है? इसका कारण ये है क्यों डेबिट करते हैं, क्योंकि ऑलरेडी हमने ना शेयर कैपिटल में अमाउंट ड्यू कर दिया, ट्रांसफर कर दिया रहता है। ड्यू की एंट्री होती है मतलब वो ट्रांसफर की एंट्री होती है। तो यहाँ पर जो कंपनी ने वन थाउजेंड शेयर्स के पीछे कंपनी का जो पे, पेड अप जो अमाउंट है, पेड अप वो रुपीज एट है, पेड अप रुपीज एट है, तो रुपीज एट के हिसाब से हमको लेना होगा। हम है ना यहाँ पर पेड अप अमाउंट जो called up and paid up amount होता है उसको लिया जाता है। तो ये जो पेड अप अमाउंट है इसके हिसाब से ही हम है ना इसके फोरफिटेड की एंट्री करेंगे। तो यहाँ पर हम लिखेंगे equity share capital account debit, तो one thousand multiply by eight rupees किया तो एट थाउजेंड आ गया। फिर टू, यहाँ पे कौन सा पैसा नहीं रिसीव हुआ है, अनपेड अमाउंट कौन सा है, तो वो देखिए फर्स्ट कॉल का बोला है। मैं यहाँ पे आपको वर्किंग नोट दिखा देती हूँ। इसका ये ए पार्ट था, ए का मैंने आपको वर्किंग नोट दिखाया कि किस तरीके से आप अपना स्ट्रक्चर तैयार कर सकते हो। बी का जो स्ट्रक्चर होगा वो इस तरीके से होगा, स्वानंद ट्रेडिंग का, स्वानंद ट्रेडिंग कंपनी लिमिटेड। तो इसमें one thousand equity shares, one thousand equity shares of rupees ten paid up rupees eight है। तो आपको जब कैलकुलेशंस लेंगे तो वो पेड अप के अमाउंट के हिसाब से लेंगे हम, पेड अप के हिसाब से। तो यहाँ पर रुपीज जो है, रुपीज एट पेड अप है, तो इसमें से कितना है ना कंपनी ने रिसीव कर लिया, तो कंपनी ने सिक्स जो टोटल है वो सिक्स रुपीज है ना कंपनी ने रिसीव कर लिया, और बोला कि फर्स्ट कॉल मनी है ना अनपेड रह गया, फर्स्ट कॉल अनपेड रह गया है। तो यहाँ पर क्योंकि फर्स्ट कॉल के बाद में इन्होंने क्या कर दिया, उसको फोरफिट कर दिया शेयर्स को कंपनी ने। तो यहाँ पर है ना अलॉटमेंट का रिसीव हो गया, एप्लीकेशन का रिसीव हो गया। तो एप्लीकेशन की मनी जो है, एप्लीकेशन मनी इसमें जो है वो टू रुपीज है, अलॉटमेंट का जो रुपीज है वो है फोर रुपीज है, तो टोटल जो आता है सिक्स रुपीज, सिक्स रुपीज है ना कंपनी ने रिसीव कर चुकी है। रिसीव्ड बोल सकते हो आप, पेड बोल सकते हो, मल्टीप्लाई बाय जब आप इसको वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई करोगे तो सिक्स थाउजेंड, ये जो सिक्स थाउजेंड है ये कहाँ चला जाएगा, ये शेयर फोरफीचर में जाएगा, ये शेयर फोरफीचर में जाएगा, ये अमाउंट शेयर फोरफीचर अकाउंट में क्रेडिट होगा, शेयर फोरफीचर अकाउंट में ये क्रेडिट होने वाला है। एंड जो कंपनी ने रिसीव नहीं किया रुपीज टू, रुपीज टू, ये मल्टीप्लाई बाय वन थाउजेंड करोगे तो ये टू थाउजेंड जो है वो है ना आपको इक्विटी शेयर फर्स्ट कॉल कर कर आपको क्या करना है, इसको क्रेडिट करना है। Equity share first call, equity share first call, equity share first call, first call account को क्रेडिट करोगे टू थाउजेंड के साथ। एंड डेबिट में क्या लिखेंगे, तो डेबिट में one thousand multiply by rupees eight करेंगे तो एट थाउजेंड जो रुपीज एट थाउजेंड है ये आ जाएगा आपका डेबिट में, डेबिट में, और जिसको आप लिखेंगे इक्विटी शेयर कैपिटल कर कर लिखेंगे। तो इस तरीके से आपका ये स्ट्रक्चर होता है कि आपको ध्यान में रखना होता है कि आपका कैलकुलेशन पार्ट कैसे होता है, क्योंकि ये बहुत मेन है कैलकुलेशन। तो यहाँ पर equity share capital paid up rupees eight है तो उसके हिसाब से हमने मल्टीप्लाई किया। फिर क्रेडिट में हम क्या लिखेंगे, शेयर फोरफीचर अकाउंट, क्रेडिट में आ जाएगा share forfeiture, share forfeiture account, share forfeiture account one thousand multiply by rupees six. बार बार मैं आपको बोलती हूँ कि याद रखना है कि शेयर फोरफीचर मतलब जो पैसा रिसीव हो चुका वो फोरफीचर में चला जाएगा, उसका कारण कंपनी रिफंड नहीं करती है। टू, सामने वाले बंदे की गलती है कि भाई उसको अलॉट करने के बाद वो है ना पेमेंट नहीं कर रहा है। यहाँ पर equity share first call account, equity share first call account कितना नहीं रिसीव हुआ तो one thousand multiply by two rupees तो आ जाएगा टू थाउजेंड। नरेशन में लिखेंगे being one thousand equity shares forfeited, forfeited due to non payment, सामने वाली पार्टी ने पेमेंट नहीं किया, non payment of first call, first call of rupees two per share. ये जो आपके टेक्स्ट बुक में है ना, आपको करेक्शन करना पड़ेगा। अगर आप वहाँ से नरेशन देख रहे हो तो यहाँ नरेशन में ये है ना ट्वेंटी रुपीज दिखाई दे रहा है, ये ट्वेंटी रुपीज नहीं है, ये टू रुपीज है, तो ये आपको जीरो कैंसिल कर देना है। टू रुपीज पर शेयर है, वो आपको ध्यान रखना है। नाउ नेक्स्ट जो जर्नल एंट्री होगी वो री इशू को लेकर है, क्योंकि यहाँ पर री इशू किया तो कितने में री इशू किया, तो फाइव रुपीज में री इशू किया, तो बैंक अकाउंट डेबिट, इसका कैलकुलेशन यहीं दिखा देती हूँ। Bank account debit one thousand shares को री इशू किया रुपीज फाइव में, तो one thousand multiply by rupees five करेंगे डेबिट में, तो फाइव थाउजेंड है ना कंपनी के अकाउंट में आ गया, स्वानंद कंपनी के। फिर आपको शेयर फोरफीचर अकाउंट को डेबिट करना होगा और कितने अमाउंट से डेबिट करेंगे, तो यहाँ पर ये कॉल, इसका जो paid up amount eight rupees था, पेड अप एट रुपीज था, तो एट रुपीज के हिसाब से कंपनी ने है ना डिस्काउंट पे री इशू कर दिया मतलब, तो शेयर फोरफीचर अकाउंट को आप डेबिट करेंगे क्योंकि ये एडजस्ट करेंगे हम शेयर फोरफीचर अकाउंट जो अलग से हमने है ना अकाउंट ओपन किया है कैंसलेशन के टाइम पे, तो उसी में ये एडजस्ट करेंगे, जो लॉस एक तरीके से है कंपनी का, तो उसी के अगेंस्ट एडजस्ट हो जाएगा। तो रुपीज थ्री है ना यहाँ पर डेबिट करेंगे हम शेयर फोरफीचर अकाउंट के हिसाब से, तो थ्री थाउजेंड आ गया। फिर हमको लिखना है to equity share capital credit में, री इश्यू हो रहा है इसीलिए, और फुल्ली पेड अप है, equity share capital account, equity share capital account total हो गया एट थाउजेंड। नरेशन में लिखा जाएगा being reissue of one thousand forfeited, one thousand forfeited shares at the rate of rupees five per share and that is also fully paid, fully paid shares है ये। नाउ नेक्स्ट जो थर्ड एंट्री होगी, जब भी, भी री इश्यू करते, याद रखना है री इश्यू करते तब हमको शेयर फोरफीचर अकाउंट को क्लोज कर कर हमको है ना कैपिटल रिजर्व में बैलेंस अमाउंट ट्रांसफर करना होता है। तो यहाँ पर शेयर फोरफीचर क्रेडिट में सिक्स थाउजेंड दिखाई दे रहा है एंड शेयर फोरफीचर डेबिट में थ्री थाउजेंड दिखाई दे रहा है। तो इन दोनों का जो डिफरेंस है six thousand and three thousand का, ये जो six thousand and three thousand का जो डिफरेंस है वो आया तीन हजार का डिफरेंस, तो वो कैपिटल अकाउंट में, कैपिटल रिजर्व अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा। इसके लिए हम यहाँ पर लिखेंगे share forfeiture, share forfeiture account debit three thousand to capital reserve account, capital reserve account three thousand. ये डिफरेंस हमको दिखाना है डेबिट एंड क्रेडिट का, ट्रांसफर कर देना है कैपिटल रिजर्व में। तो यहाँ पे नरेशन में लिखेंगे being balance on, being balance of share forfeiture, balance of share forfeiture account transferred, transferred to, transfer to capital reserve account, capital reserve account में ट्रांसफर हो गया। ठीक है, इस हिसाब से अगर ये शेयर फोरफीचर से कैसे आता है ये मैं आपको ऑलरेडी यहाँ पे दिखा चुकी प्रशांत का। अगर आपको कंफ्यूजन है तो जरा सा आप है ना स्वानंद कंपनी का भी देख लीजिए, ये शेयर फोरफीचर का लेजर अकाउंट होता है और किस तरीके से कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर होता है। तो यहाँ पर जो स्वानंद की शेयर फोरफीचर की पहली एंट्री है वो सिक्स थाउजेंड की है। शेयर फोरफीचर के डेबिट क्रेडिट साइड में हम बाय इक्विटी शेयर कैपिटल कर कर सिक्स थाउजेंड लिखेंगे। तो यहाँ पर हम by, um, equity share capital in short में लिख रही हूँ जस्ट आपके लिए कि सिक्स थाउजेंड यहाँ पे आया। फिर जो सेकेंड है ना कैपिटल, अ, यहाँ पर शेयर फोरफीचर डेबिट में आया थ्री थाउजेंड, तो आपको टू इक्विटी शेयर कैपिटल कर कर थ्री थाउजेंड लिखना होगा, टू इक्विटी शेयर, क्योंकि ये इक्विटी शेयर एट थाउजेंड है ना, इसमें तीन हजार है ना शेयर फोरफीचर का भी इंक्लूडेड है। तो शेयर फोरफीचर अकाउंट में जब हम लिखेंगे तो to equity share capital three thousand लिखेंगे। तो यहाँ पर to equity share capital three thousand and जो डिफरेंस है वो सिक्स थाउजेंड का जो डिफरेंस है वो हम सिक्स थाउजेंड का डिफरेंस यहाँ पर सिक्स थाउजेंड में से माइनस करना है, सॉरी सिक्स थाउजेंड का डिफरेंस नहीं, सिक्स थाउजेंड क्रेडिट साइड में है एंड, uh, डेबिट साइड में थ्री थाउजेंड ही है, तो यहाँ पर six thousand minus three thousand किया तो तीन हजार का जो डिफरेंस आता है वो टू कैपिटल रिजर्व, तो कैपिटल रिजर्व में चला जाता है रिजर्व अकाउंट में, क्योंकि इस अकाउंट को क्लोज कर दिया जाता है री इशू के बाद में। तो यहाँ पर जो जर्नल एंट्री बनती है वो share forfeiture account debit to capital reserve, तो यही एंट्री हमने यहाँ पर, अ, शेयर फोरफीचर अकाउंट यहाँ पर हमने दिखाई है debit to capital reserve account three thousand की। तो आई होप आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया है। आपको चाहिए तो आप इस वर्किंग नोट की, अ, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं ताकि आप जब खुद सम सॉल्व करने बैठे तो आपको कंफ्यूजन ना हो। एंड लाइक एंड सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है। सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन बटन जरूर प्रेस करना है ताकि जब भी लेटेस्ट वीडियो मैं डालूं तो आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। Thank you very much. God bless you all dear students.